Hi everyone, welcome to physics Galaxy. आज की सेशन में tifr GS 2024 का जो exam हुआ है उसमें से कुछ मेमोरी बेस्ड प्रॉब्लम इस सेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे। पहला जो क्वेश्चन है क्वांटम मैकेनिक्स में जो हाइड्रोजन एटम है उसमें से पूछा गया था कि psi of function of x y z जो ऐसे करके गिवन था, और क्वेश्चन क्या था कि क्वेश्चन में बोला गया था अल्फा जो है कांस्टेंट और फाइंड आउट करने के लिए बोला गया था L, L square and L Z का आइगन वैल्यू क्या होगा। तो यहाँ पे देखिए कि जो वेव फंक्शन गिवन है psi of x y z that equal to alpha over five by two और नीचे में root under pi of z. तो जेड जो होता है कि, आ, इन हाइड्रोजन एटम के केस में स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट जो होता है कि जेड के रिप्लेस में आप ऐसे लिख सकते हो कि जेड इक्वल टू जो है कि आर कॉस थीटा, और इधर जो है कि e over of minus of x square plus y square plus z square. तो इसमें से, अ, कंपेयर करने से जो एल का वैल्यू आ रहा है स्मॉल एल वो है कि 1, और, अ, एल स्क्वायर का जो वैल्यू होता है eigen value L of L plus one और उसके साथ एच कट का स्क्वायर। सो यहाँ पे जो आ रहा है कि 2 ऑफ एच कट स्क्वायर। और पूछा गया था कि एल जेड का वैल्यू क्या होगा, तो यहाँ इधर जो आ रहा है कंपेयर करने से जो स्टैंडर्ड कोई फंक्शन होता है हाइड्रोजन एटम के केस में, तो वही से पता चल रहा है कि एल जेड का वैल्यू जो है कि 0 आएगा। तो इसलिए इसका जो राइट ऑप्शन है कि एल का वैल्यू 1 और एल स्क्वायर का value 2 h cut square and L Z का वैल्यू 0, तो ये ऑप्शन करेक्ट है। और यहाँ पे जितने सारे क्वेश्चन हम लोग डिस्कस कर रहे हैं वो सारे मेमोरी बेस्ड है, इसमें कुछ डाटा थोड़ा डिफरेंट भी हो सकता है और ऑप्शन भी थोड़ा अलग भी हो सकता है। Next problem, consider an electron is in ground state of a 2D infinite potential wall of length is L. If the electron is excited state, then the wavelength of the radiation is 4040 nanometer. तो क्या है क्वेश्चन में कि according to the problem actually 3 of pi square h cut square under 2m of s square that is equal to hc under lambda. तो और यहाँ पे लैम्डा जो गिवन है कि 4040 nanometer, so that means actually lambda is given 4040 nanometer and इसमें जो मास है कि इलेक्ट्रॉन का जो मास होता है 9.1 into ten to the power minus thirty one of K G और जो सी है velocity of light three of multiply ten over eight metre per second. और इधर से जो आ रहा है कि A square equal to three pi square h cut square of lambda under two m of h c. फिर यहाँ हमें देखिए कि यहाँ पे जो पूछा गया था कि द लेंथ क्या होगा, तो ए एल एल स्क्वायर कर दीजिए, ए ना लिख के एल स्क्वायर कर सकते हो कि एल स्क्वायर जो आ रहा है कि h cut square of lambda under two m of h c. तो ये कैलकुलेट करने से जो रिजल्ट आएगा 1.92 नैनोमीटर, तो ये ऑप्शन करेक्ट था। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है कि consider the potential V x equal to half of k x square and x equal to x value is greater than and then क्या है कि uh, जब लेस देन इक्वल टू जीरो है एक्स का वैल्यू तो इनफाइनाइट हो रहा है। Find the ground state of the energy eigen value. तो फिर देखिए ये जो है एक्चुअली ट्रांकेटेड हार्मोनिक ऑसिलेटर है, this is actually half harmonic oscillator either truncated harmonic oscillator. तो जिस केस में एनर्जी का जो वैल्यू होता है कि E n equal to two n plus half of h cut omega, यही होता है रिजल्ट। और इसमें एन का जो वैल्यू होता है कि n equal to zero one two all integer. तो फिर देखिए कि इसमें तो ग्राउंड स्टेट के लिए ई जीरो आएगा, तो एन का वैल्यू पहले जीरो लेना है, तो इधर जो आ रहा है कि three under two of h cut omega. इधर एक्चुअली जो फॉर्मूला है थोड़ा चेंज होगा इसमें, three under two h cut omega यही होता है, ठीक है, two n plus three under two h cut omega. तो देन यहाँ पे देखिए कि वेयर क्या है कि ओमेगा जो है आ, फिर होता है कि root under of k under m. तो फिर यहाँ पे जो आ रहा है कि three under two h cut और root under k under m. तो क्वेश्चन यही था कि ग्राउंड स्टेट एनर्जी क्या होगा ट्रांकेटेड हार्मोनिक ऑसिलेटर के लिए, ठीक है, ओमेगा के रिप्लेस में root under k under m ऐसे करके ऑप्शन गिवन था। तो जो इसमें जो ऑप्शन होगा तो ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्या है कि in the harmonic oscillator potential an unnormalized energy eigenfunctions is given psi of x equal to 2x to the power cube minus 3x e over minus of x square by 2. Question क्या है कि the corresponding eigenfunctions to the adjacent states जो है उसे एडजेसेंट टेस्ट क्या हुआ। तो देखिए कि एक्चुअली कॉरस्पॉन्डिंग एडजेसेंट जो एनर्जी लेवल्स होगा वो क्या है कि A of x square minus of b और उसके साथ e over minus of x square under two and जो है कि uh, और जो एक होगा uh, कि यहाँ पे A of x over n minus of b of x का स्क्वायर प्लस सी और इधर बाहर में e over of minus of x square under two. ऐसे करके दो सेट दो फंक्शन था तो जहाँ पे रिजल्ट और डिपेंडेंसी सही होगा। तो इसलिए इसका जो राइट ऑप्शन होगा कि चार जो ऑप्शन था उसमें से कोई एक सेट होगा जहाँ पे ये एडजेसेंट स्टेट होगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन क्या था कि particle having the momentum space momentum space wave function phi of pt representation of uh, is p square under 2m minus of e of del p का square phi of pt equal to i of del del t of phi of pt। तो ये बोला गया था कि इसमें बोला जा रहा है कि एफ ऑफ आर का वैल्यू क्या आएगा। तो इसमें आपको जो करना था कि देखिए कि इसमें जो साई ऑफ आर टी जो होता है उसमें से रिजल्ट निकलने के बाद कि जो कोऑर्डिनेट स्पेस में होगा तो क्या होगा, देखिए कि पहले तो coordinate space and momentum space में वेव फंक्शन कैसे होता है कि जैसे पोजीशन स्पेस में psi of r t equal to one under two pi whole over three under two और integration of phi of kt, uh, this is actually phi of kt, that is momentum space, and uh, then e over of i k dot r uh, उसके साथ dk using the Fourier transform. तो सिमिलरली मोमेंटम स्पेस में क्या होता है कि phi of k of t that is equal to 1 under 2 pi whole over 3 under 2 and integration of psi of rt और इसके साथ e over of minus of i k r of dr d, this is actually dr. Okay, तो जो है एक है कि फूरियर ट्रांसफॉर्म, एक जो है इनवर्स फूरियर ट्रांसफॉर्म, ठीक है। तो फिर के जो होता है कि k equal to p under h cut, तो इसमें से जो रिजल्ट आएगा तो फिर यहाँ पे आप ऐसे लिख सकते हो कि p square of p square of phi of p t जो आएगा उसको आप ऐसे लिख सकते हो कि del square of psi of r t, ऐसे पोजीशन स्पेस में ऐसे लिखना है, ठीक है। और इधर क्या आएगा कि डेल स्क्वायर जो है del of p square, actually this is actually phi of p t, जो इसका जो रिजल्ट आएगा वो है कि minus of r square of minus of r square of psi of क्या है कि आर टी, तो ऐसे आ जाएगा। Then using the Schrodinger equation the coordinate will be transform actual form, that is actually p square जो है कि एक्चुअली जो आएगा कि minus of del square under two m plus a of r square and फिर क्या आएगा कि जो है कि साई ऑफ आर टी, ओके। तो फिर इधर जो आएगा एक्चुअली यहाँ पे साई ऑफ आर टी तो जो आएगा इक्वल टू और आई ऑफ डेल फाई ऐसे भी लिख सकते हो, ये फाई ऑफ आर टी है तो del phi of R T, तो फिर नीचे में जो आएगा डेल टी। तो इधर से जो आएगा कि the potential is actually A of R square. तो here the potential is actually, इसको पहले फाइंड आउट करना है कि जो पोटेंशियल आ रहा है from V R equal to A of R square. तो इसमें से जो रिजल्ट आ रहा है तो देन क्वेश्चन पूछा गया था फोर्स क्या होगा, तो force of F R equal to जो होता है कि minus of grad of V of R, so that is actually minus of R under R of R under R and G D R of V of R. तो इधर जो आएगा कि minus of two A minus of two A of R vector और डिवाइडेड बाई एच कट का स्क्वायर। और देखिए कि ये रिजल्ट होगा और इसमें मैंने एच कट का वैल्यू नहीं लिया है पहले आ, कि पहले वन मान के चल रहा था, बट इसमें जो रिजल्ट आएगा कि एच कट का स्क्वायर भी होगा। तो ये ऐसे रिजल्ट आएगा एफ आर का वैल्यू, ठीक है। एक्चुअली स्पेसिफिक वाई के लिम का बुक से ये पूछा गया था। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि find the value of the sum, find the value of the sum एक सीरीज था और उसमें उसका सम का वैल्यू क्या आएगा। तो देखिए पहले क्वेश्चन क्या था कि एक सीरीज गिवन था जो है कि S equal to sum over n equal to one up to infinite and this is actually minus one over one plus n of नीचे में one of n of two four n, okay. तो इधर जो आ रहा है कि n का वैल्यू वन पुट करने से one under two to the power four minus of one under two of two over eight plus जो आएगा one under three of two to the power twelve, ऐसे करके चलेगा, ठीक है। नेक्स्ट माइनस ऐसे करके आ जाएगा। तो इधर जो आ रहा है कि one under two to the power four minus one by two of this is actually one under two to the power four इसका स्क्वायर, सो प्लस ऐसे इसको ऐसे लिख सकते हो कि वन अंडर थ्री और one under two to the power four इसका क्यूब, तो ऐसे करके माइनस ऐसे चल रहा है। तो देन इसमें जो आ रहा है कि जो series actually L N of one plus one under two to the power four, L N of one plus x का सीरीज, ठीक है। तो फिर इधर जो आ रहा है कि L N of one plus one under sixteen, जो that means actually L N of seventeen under sixteen. तो ए ऑप्शन में था कि L N of sixteen seventeen under sixteen, तो ए ऑप्शन करेक्ट है।
नेक्स्ट क्या था देखिए कि नेक्स्ट जो था एक डिफरेंशियल इक्वेशन से क्वेश्चन पूछा गया था, given the simultaneous equation dx under dt equal to a of y of t and dy under dt equal to a, the solution of this equation shows the nature. इस uh, दो इक्वेशन जो है डिफरेंशियल इक्वेशन साइमल्टेनियस इक्वेशन, इसमें सॉल्यूशन करने से इसका नेचर क्या आएगा। दैट मीन्स एक्चुअली इसका जो बिहेवियर होगा सॉल्यूशन का वो circle, ellipse and parabola, hyperbola ऐसे कौन सा होगा, ठीक है। तो देखिए कि इक्वेशन क्या था कि dy अंडर जो है कि dy under dt that is equal to a and dx under dt that is equal to a of y of t, a given था। तो फिर देखिए कि दैट इज इक्वल टू वैसे लिख सकते हो कि स्क्वायर ऑफ, देखिए इधर से क्या आएगा कि a of y equal to a t आ रहा है, ठीक है। तो फिर टी इक्वल टू क्या आ रहा है, तो y अंडर ए आ रहा है, ठीक है। तो फिर इधर देखिए कि वाई टी का जो वैल्यू आ रहा है a t, so that means actually इधर आ जाएगा square of t and then x equal to आएगा square of t square under जो है कि two, so that means x equal to, और फिर देखिए कि ए टी का जो वैल्यू है y, so x equal to आ रहा है कि y square under two, so that means actually जो family of the curve will be the parabola, the nature of the curve actually जो है आ रहा है पैराबोला। नेक्स्ट क्या था कि given the ground state ionization potential energy of the hydrogen atom is 13 point क्या है is 13.596 electron volt, calculate the ground state in ionization potential energy for the deuterium. Okay, तो क्या है कि हाइड्रोजन एटम में जो ground state ionization potential energy given है 13.596 और एनर्जी का जो वैल्यू होता है actually dependency is one under one plus M E under M P, यही फॉर्मूला होता है। तो फिर कैलकुलेशन करना है कि रेशियो कर दीजिए कि E D under E H करना था deuterium under under hydrogen atom. Okay, इसका रेशियो क्या आएगा, तो फिर one plus of M of E under M of P ये आ गया, और नीचे में आएगा जो ड्यूट्रॉन के लिए जो है कि one plus of M E and divided by two of M P. Actually इधर में जो आ रहा है कि ड्यूट्रॉन के लिए आ रहा है, but mass of deuteron is equal to two of M P. तो इसमें से जो रिजल्ट आ रहा है तो कैलकुलेशन करने से जो आ रहा है कि one plus one under one eight three six और नीचे में जो आ रहा है कि one plus one under two of one eight three six. तो इसको कैलकुलेशन करने से जो आ रहा है one point zero zero one ये रिजल्ट आ रहा है, ठीक है। ये जो है कि ratio of deuterium and hydrogen का जो है ionization ground state potential energy. But question में पूछा गया था कि ड्यूटेरियम के लिए क्या होगा, तो ड्यूटेरियम के लिए जो होगा कि E D equal to one point zero zero one और इसके साथ Ground state ionization potential energy for the hydrogen atom that is actually question में गिवन था कि 13.596 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो इसमें मल्टीप्लाई होगा 1.001। तो इसमें मल्टीप्लाई करने से जो रिजल्ट आ रहा है कि thirteen point six zero two six zero two electron volt, ऐसे ऑप्शन था। इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन यही होगा। नेक्स्ट जो है कि F lambda equal to integration of क्या है कि minus infinite to plus infinite E over of lambda x minus of x square of d x और यूज ए इंटीग्रेशन स्टैंडर्ड जो रिजल्ट है गॉसियन इंटीग्रेशन का जो रिजल्ट होता है root under pi under a, okay, तो इसको यूज कर सकते हो इस इंटीग्रेशन को सॉल्व करने के लिए। और using the Taylor series expansion f of lambda, इस एफ जो एफ ऑफ लैम्डा है उसको आप टेलर सीरीज एक्सपांशन करने से ए ऐसे फॉर्म आ रहा है। तो क्वेश्चन क्या पूछा गया था, question is asked in the find out the lambda square coefficient, that means actually f two का वैल्यू क्या होगा। तो इसमें करने के लिए क्या है कि देखिए कि आ, तो एफ जो है आ, कि f of lambda equal to zero, so that is equal to f of zero, and इधर जो आएगा कि f prime of actually f prime of zero of lambda and plus जो है कि f double prime of zero of lambda square, ऐसे करके टेलर सीरीज में आ रहा है, ठीक है। तो एफ प्राइम क्या आएगा, एफ प्राइम आएगा कि रूट अंडर ऑफ पाई और इधर जो आएगा two lambda under four lambda under four of E over lambda square under four. ये जो फॉर्म हम लोग यूज कर रहे हैं एक्चुअली जो स्पेसिफिक गॉसियन फंक्शन का जो इंटीग्रेशन होता है ऐसे ही फॉर्म यूज हो रहा है। देखिए कि इधर जो आएगा कि पहले देखिए कि इसमें क्या आएगा कि इसको इक्वल करके लिख सकते हो कि रूट अंडर ऑफ पाई और इधर जो आएगा E over of lambda square under four compare करने से, ठीक है। इधर में जैसे होता है कि minus of alpha x square equal to होता है कि root under pi under a, तो ऐसे कंपेयर करने से ये जो है कि ऐसे रिजल्ट देता है, ठीक है। तो फिर इसको थोड़ा डिफरेंशिएट करने से ये रिजल्ट आ रहा है। तो नेक्स्ट देखिए कि इसको और भी एक बार डिफरेंशिएट करना है क्योंकि क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि लैम्डा स्क्वायर का जो कोएफिशिएंट है वो क्या होगा। तो दैट इज इक्वल टू कि root under pi under two factorial and इधर जो आ रहा है कि लैम्डा अंडर टू और multiply of two lambda under four of E over lambda square under four और इधर और भी आएगा कि root under pi under two factorial and then half इधर और e to the power of lambda square under four. इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करने से क्वेश्चन पूछा गया था एक्चुअली लैम्डा का वैल्यू जीरो जब है उसी टाइम, ठीक है, सेकंड डॉलर जो लैम्डा स्क्वायर का जो कोएफिशिएंट है उसका वैल्यू क्या होगा। तो देखिए पहले लैम्डा का वैल्यू जीरो है तो दैट मीन्स एक्चुअली ये पूरा जो टर्म है फर्स्ट टर्म ये जीरो हो रहा है। नेक्स्ट इसमें जो बच रहा है कि root under of pi under क्या है कि फोर ई ओवर ऑफ जीरो कुछ भी हो तो क्या होता है कि zero sorry E over of zero equal to one होता है। तो दैट मीन्स एक्चुअली इसका जो रिजल्ट आ रहा है root under pi under four, ये पीएचडी सेक्शन में पूछा गया था, तो ऐसे एक इंटीग्रेशन क्वेश्चन में आया था। तो इसका रिजल्ट करेक्ट जो होगा कि root under pi under four.
नेक्स्ट क्या है देखिए कि for a given system theta equal to pi under three, spring constant is K and K B respectively. तो ये थीटा का जो वैल्यू है पाई अंडर थ्री है and K and K B are the respectively spring constant. For small oscillation case find the normal mode of frequency. तो यहाँ पे नॉर्मल मोड ऑफ फ्रीक्वेंसी पूछा गया था। तो ये जो एक्चुअली फिगर है इसको आप ऐसे भी सिंप्लीफाई कर सकते हो कि पहला जो है कि दोनों जो के जो एक्चुअली स्प्रिंग कांस्टेंट है ये पैरेलल है, ठीक है। तो फिर इसमें से जो के बी है वो सीरीज में है, this is actually K A and this is actually K A, okay. तो के बी और इधर में एक पार्टिकल है जो है कि मास जिसका या बॉडी है जिसका मास है एम, ठीक है। तो इसमें से जो रिजल्ट आएगा कि इसमें इसको और भी सिंप्लीफाई करने से जो रिजल्ट आएगा देखिए कि ये दोनों में पैरेलल होने से इसमें जो रिजल्ट आ रहा है कि एक्चुअली टू के ए आ जाएगा और इधर एक बचा हुआ है पहले से जो है कि K B, that is actually K B. तो फिर यह इधर जो बॉडी था इसका मास जो था कि एम, तो फिर यहाँ पे के इक्विलिब्रियम जो आएगा K equilibrium equal to two of K A and K B under two K A plus जो है कि के बी। क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन में पूछा गया था कि find the normal mode of frequency. तो नॉर्मल मोड ऑफ फ्रीक्वेंसी क्या होता है कि omega, omega equal to root under K under M होता है, बट यहाँ पे जो होगा कि इक्विलिब्रियम स्प्रिंग कांस्टेंट का वैल्यू जो है कि इक्विलिब्रियम उसका वैल्यू पुट करना है और divided by M, okay. So जो है कि मास जो है M, so that is equal to root under of क्या आ रहा है कि two K A K B divided M of K B plus two of K A. तो ऐसे ऑप्शन क्वेश्चन में था, तो ये क्वेश्चन का जो रिजल्ट होगा यही ऑप्शन जो है वही करेक्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्या था देखिए कि नेक्स्ट जो था कि a given potential V R equal to minus of A under R minus of B of R cube, then the smallest value of the angular momentum. तो फिर जो इस केस में जो है कि सेंट्रल फोर्स या सेंट्रल पोटेंशियल के केस में जो होता है कि इफेक्टिव पोटेंशियल, इफेक्टिव पोटेंशियल जो होता है कि V of R plus L square under two of M of R square, ठीक है। और जहाँ पे एल जो है एंगुलर मोमेंटम, तो फिर वी आर का जो वैल्यू गिवन था कि minus of A under R और minus of B under R cube और प्लस जो है कि L square under two M of R square, okay. तो इसमें देखिए कि आ, इसको डेरिवेटिव करना होता है कि V T L of V effective under del of R equal to zero होता है, ठीक है, इक्विलिब्रियम पॉइंट के लिए। तो इधर जो आएगा कि इसमें सिंप्लीफाई करने से जो आ रहा है कि minus of L square under M of R cube, ठीक है, plus A under R square plus three B under three B under R to the power four equal to zero. और इसमें जो रिजल्ट आ, आ रहा है तो फिर यहाँ से कि A of R square minus of L square under M of R plus three B that is equal to zero. फिर यूज करना है कि श्रीधर आचार्य फार्मूला जो है कि बी इक्वल टू आएगा कि L square under M plus minus root under of B square, B square means L square under, sorry L to the power four under M square and minus of four, minus of four A B, so that is actually four, that means four three is twelve, twelve of A B and नीचे में जो आएगा two A, so that means actually two A. तो ये है कि बी का वैल्यू, ठीक है। और इधर देखिए कि एल स्क्वायर का वैल्यू क्या आ रहा है, तो फिर यहाँ पे एल स्क्वायर का वैल्यू ये जीरो होने से एल स्क्वायर का वैल्यू जो आ रहा है ये L square equal to actually L to the power four equal to, देखिए कि L to the power four equal to जो आ रहा है L over four equal to twelve of M square of A B. तो फाइंड आउट करने के लिए बोला गया था एल का वैल्यू क्या होगा, तो एल का वैल्यू जो आ रहा है कि आ, जो है two of M square of A B whole over one under four, ठीक है। ऐसे करके जो ऑप्शन था वो यहाँ पे आ जाएगा, इसे यहाँ पे ट्वेल्व होगा ये, ठीक है। तो एल पूछा गया था तो दैट मीन्स एक्चुअली इसको जीरो करने से रिजल्ट आ जाएगा। और जो रिजल्ट एक्चुअली है कि twelve of M square A B whole over one under four, तो ए ऐसे ऑप्शन था वही करेक्ट है। नेक्स्ट देखिए कि for a given PV diagram shown in the figure, actually PV diagram एक गिवन है सिस्टम में, और which of the option is correct, which of option is correct. First option जो है कि work done for the different paths are same. पहला तो क्या है कि वर्क डन डिफरेंट होता है क्योंकि thermodynamics के केस में वर्क डन जो होता है कि पाथ फंक्शन होता है, तो पाथ फंक्शन है दैट मीन्स पाथ पे डिपेंड करेगा, तो और यहाँ पे डिफरेंट पाथ है तो क्या है कि इसमें वर्क डन भी डिफरेंट होगा। तो next change in internal energy for the different paths are same. तो क्या बोला जा रहा है सेकंड स्टेटमेंट में, change in internal energy for the different path are same, different path में इंटरनल एनर्जी का जो चेंज आएगा वो सेम होगा। तो ये करेक्ट है क्योंकि इंटरनल एनर्जी जो होता है कि एक स्टेट फंक्शन होता है और स्टेट फंक्शन सिर्फ स्टेट पे डिपेंड करेगा। तो देखिए ये सारे जो स्टेट है, देखिए एक जो स्टेट है के से एल, फिर एल एन में आ रहा है, ठीक है, और एक जो स्टेट है के से एम होके एन में आ रहा है, और एक जो स्टेट है कि के से एन में आ रहा है, ठीक है। तो तीन स्टेट है, but all are the states are the initial and final point, initial and final state both are the equal. So इसलिए uh, तो इंटरनल एनर्जी जो है कि स्टेट फंक्शन होता है तो इसलिए वो चेंज नहीं होगा। For the different path actually change in internal energy all are the same. Okay, तो ये राइट ऑप्शन है।
नेक्स्ट देखिए कि a heat a heat pump can power can power delivered beta of TH minus of TS, where the TH is the temperature of the hot source and TS is the temperature of the cold source. तो find the power consumption. Okay, तो क्या है देखिए कि इसमें एक हॉट पंप है जो कोल्डर एंड हॉटर दोनों रीजियन है उसमें, तो ठीक है, तो एक इंजन है ऐसे मान लीजिए, तो ये हॉटर रीजियन जैसे कार्नो इंजन होता है, तो इधर है जो है कि कोल्डर कोल्ड रीजियन, ठीक है। तो क्या है कि आ, क्या हो रहा है कि एक्चुअली जो हीट पंप होता है इसमें जो काम होता है कि हीट पंप के केस में, हीट पंप के केस में तो ये क्या होता है कि colder to colder region to hotter region में हीट ट्रांसफर होता है, ठीक है। तो देखिए कि डायरेक्शन जो होगा इधर होगा, ठीक है। तो इधर होने के लिए कुछ वर्क डन आपको चाहिए, ठीक है, तो वर्क डन चाहिए। और ये जो टेम्परेचर है टी वन मान लीजिए, जैसे आप लोग आ, क्या है कि कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस निकलते थे तो रेफ्रिजरेटर के लिए, ठीक है, तो ऐसे है, ठीक है। तो देखिए कि कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस क्या आएगा, तो फिर पावर डिलीवर्ड जो हो रहा है actually beta of T H minus of T S. तो कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस को के से लिखा जाता है, तो K equal to T two under T one minus of T two ये होगा, ठीक है। तो इधर जो टी टू है एक्चुअली क्या है कि टी एस, और जो है टी वन है actually T H minus of जो है कि टी एस, ठीक है, ये है कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस। तो नेक्स्ट पावर कंजम्पशन क्या होगा, तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो था कि पावर कंजम्पशन, कंजम्पशन जो होगा पावर कंजम्पशन, तो क्या होगा कि power consumption equal to power delivered, क्या होता है कि power delivered, power delivered and divided by जो है कि परफॉर्मेंस, डिवाइडेड बाय परफॉर्मेंस। तो क्या है एक्चुअली देखिए कि पावर डिलीवर्ड, पावर डिलीवर्ड कितना बोला गया है एक्चुअली बीटा ऑफ क्वेश्चन में ये था beta of T H minus of जो है कि टी एस, ये पावर डिलीवर्ड हो रहा है। और नीचे में जो है कि परफॉर्मेंस होता है, performance of a coefficients, other coefficient of performance, okay. तो जो आ रहा है इसी केस में T S under T H minus of T S, तो ये ऊपर में जाएगा तो स्क्वायर आएगा और इसमें जो है कि बीटा, तो फिर जो रिजल्ट आएगा पावर कंजम्पशन जो है पूछा जा रहा है पावर कंजम्पशन, तो क्या होगा beta of T T of H minus of T of S इसका स्क्वायर, और नीचे में जो रहेगा अंडर टी एस, ये है इस सिस्टम के लिए पावर कंजम्पशन, ओके। तो पावर कंजम्पशन जो होता है कि पावर डिलीवर्ड अंडर परफॉर्मेंस।
नेक्स्ट जो है कि स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स में जो क्वेश्चन पूछा गया था स्पेसिफिक हीट और टेम्परेचर अंडर ई का जो ग्राफ कैसे आएगा। तो एक सिस्टम है जहाँ पे थर्मल इक्विलिब्रियम में एनर्जी जो है जीरो एंड ई, तो स्पेसिफिक हीट का बिहेवियर कैसे आएगा, ठीक है। तो देखिए पहला जो है कि स्पेसिफिक हीट यहाँ पे जो आ रहा है कि C V equal to calculate करने से कि K B of K B of epsilon का स्क्वायर अंडर टी स्क्वायर ए आ जाएगा पार्टीशन फंक्शन को आ, लिखने के बाद। तो अब क्या है कि E over of beta epsilon divided by one plus E over of beta epsilon इसका स्क्वायर, तो ये है कि स्पेसिफिक हीट। तो ऐसे अब मान लीजिए कि जो है कि एक्चुअली इधर जो है कि बीटा जो है वन अंडर के टी, ओके स्टैटिस्टिकल के केस में, तो एक्चुअली टी अंडर ई जो है इसको हम लोग इसको क्या कर कंसिडर किया, जो ये है जैसे सिमिलरली हम लोग बिहेवियर देखते हैं तो ये वाई है, ठीक है, और इधर जो है कि वन अंडर टी स्क्वायर, तो इसको आप मान लीजिए कि actually one under T square under epsilon है ना, या आप ऐसे देखिए कि इसमें कि टी स्क्वायर अंडर क्या है, इसमें एक्चुअली टी स्क्वायर अंडर जो है T square under actually epsilon square under T square है, ठीक है। तो इसको आप ऐसे लिख सकते हो कि जैसे actually x square one under x square, कि मैंने इसको एक्स मान लिया, ठीक है, एक्चुअली इसको मैंने मान लिया कि one under x T under E को, तो ये क्या है कि actually one under x square और कांस्टेंट कुछ है तो जो कैसे के बी है, ठीक है, तो देन यहाँ पे क्या आएगा कि E over of one under x आ रहा है, तो नीचे में क्या आ रहा है one plus E over of one under x, तो इसका स्क्वायर आ रहा है, ठीक है, इसका स्क्वायर आ रहा है। तो देखिए तो फिर इधर तो क्या आ रहा है कि ऐसे बटन आ रहा है, ठीक है, वाई वर्सेस ऑफ जो है कि वन अंडर एक्स का जो ग्राफ ऐसे फॉलो हो रहा है। तो इसलिए जो ग्राफ होगा इसमें पहले क्या होगा, पहले थोड़ा इसमें आ, तो एक वैल्यू मिले आ, मतलब जीरो आएगा पहले केस में कुछ टाइम, तो उसके बाद इंक्रीज करेगा, फिर इसमें डिक्रीज होगा। तो डोमिनेट करने के लिए जो फंक्शनल डिपेंडेंसी आ रहा है इसमें से इसका रिजल्ट जो आना चाहिए ये करेक्ट होगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि for y y equal to A B A bar B plus actually y equal to क्या है कि ए बार बी प्लस जो है कि सी बार, ऐसे एक Boolean algebra Boolean equation given था और पूछा जा रहा है कि ये बुलियन जो एक्सप्रेशन है इसको सिंप्लीफाई करने के लिए uh, कितना minimum number of minimum number of NAND gate चाहिए, ठीक है। तो एक्चुअली देखिए कि इसमें जो है कि इसको आप ऐसे लिख सकते हो कि that is equal to A bar of B और उसके साथ इसका बार, दोनों का बार और आ, तीन को लेके उससे भी और भी एक बार बार देना है, ठीक है। तो इसमें इसको एक्सपांड करने से ये रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए कि कैसे करना है कि आपको ये फ्रेम बनाना होता है कि इसमें देखिए कि एक पहला जो है कि नैंड गेट लगा दीजिए। तो ए से जब नैंड गेट चाहिए आपको तो मिनिमम क्या है, नैंड गेट का जो प्रॉपर्टी होता है मिनिमम दो या दो से ज़्यादा इनपुट होता है, ठीक है, नैंड गेट के केस में। तो ए से ए बार आ गया। तो नेक्स्ट यहाँ से देखिए कि बी लेना है तो बी से क्या आएगा, तो इधर इधर से जो आ रहा है कि ए बार और ए बी जा रहा है, ठीक है। तो फिर इधर आएगा कि इसमें एक नैंड गेट लेना है, तो इसमें आ रहा है कि ए बार और बी इसका बार, ठीक है। तो फिर इधर से जो रिजल्ट आ रहा है इसमें एक सी को लगाना है, तो क्योंकि आपको चाहिए कि ए बार बी उसका बार फिर सी उसका बार होल बार, ठीक है। तो ऐसे करके आप देखिए कि कितना नैंड गेट आपको लग रहा है ये रिजल्ट बनाने के लिए, क्योंकि ये जो है इक्वल यही है, ठीक है। तो इसमें देखिए कि इसमें दोनों को लगा दीजिए, एक नैंड गेट और भी ले लीजिए, तो क्या आ रहा है देखिए, तो ए जो आ रहा है एक्चुअली ए जो आ रहा है ए बार बी उसका बार, ठीक है, और इधर सी जा रहा है, तो क्या होगा कि ए बार और बी इसका बार और एक सी आएगा, ठीक है, तो इसका बार होगा। तो इसलिए इसका जो राइट ऑप्शन है कि minimum number of NAND gate कितना चाहिए, कि three minimum number of NAND gate चाहिए। ज़्यादा कुछ भी हो सकता है बट मिनिमम पूछा गया है, आ, तो इसलिए थ्री जो होगा कि इसका right option minimum three two input NAND gate चाहिए। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन देखिए कि नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, एक सर्किट गिवन था, उसमें कुछ पॉइंट गिवन है कि वन टू थ्री फोर एक कनेक्शन है सारे, ठीक है। तो क्या है बोला जा रहा है कि करेक्ट ऑप्शन क्या है, और उसके साथ कि कुछ डायग्राम गिवन था कि one two three and four and five six ऐसे करके सिक्स जो पोजीशन है उसके लिए, ठीक है। तो देखिए इसमें आ, जो बोला जा रहा है इसमें से देखिए कि एक्चुअली जो लास्ट ऑप्शन है इसमें थोड़ा फोकस करिए। लास्ट ऑप्शन में देखिए AND gate is is replaced by the OR gate, तो ये ऑप्शन करेक्ट होगा कि आपको ये जो यहाँ पे जो आउटपुट डायग्राम आ रहा है तो इसमें से आपको पता चलेगा कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। देखिए जैसे इधर जो है एक्चुअली क्या है कि इधर जो है एक्चुअली टू टर्मिनल है, ठीक है, और इधर जो है कि फोर टर्मिनल है, ठीक है। तो इधर देखिए ये ये जो गेट है actually this is actually OR gate, this is OR gate. तो आ, दो इनपुट्स का वैल्यू जब ए और बी होता है, ए एंड बी होता है, और गेट के केस में रिजल्ट जो आता है y इक्वल टू ए और बी या ए प्लस बी ऐसे होता है, ठीक है। तो दैट मीन्स ये होना चाहिए कि दोनों में रिजल्ट सेम है, दैट मीन्स दोनों में रिजल्ट वन है तो रिजल्ट वन आता है, ठीक है, आउटपुट रिजल्ट वन आता है, या आ, को, कोई भी एक में आउट आउट इनपुट क्या है हाई है तो इसलिए आउटपुट उसी टाइम क्या होता है कि हाई होता है, ठीक है। और गेट का वही फीचर्स है कि आपको आपके पास ए बी दो इनपुट है तो आपके पास दोनों इनपुट हाई है तो आउटपुट भी हाई होगा, और कोई भी एक हाई है तो आउटपुट क्या होगा, हाई होगा। बट दोनों जब क्या है कि लो होगा तो उसी टाइम आउटपुट भी लो होगा। पर देखिए इसमें कि दो, जो दो जो एक्चुअली टू जो एक्चुअली यहाँ पे जो स्टेट गिवन है और जो है यहाँ पे फोर, तो ये दो और चार में जो डायग्राम गिवन है देखिए, तो इसमें ना टू में क्या है कि पहले जो है कि एक वैल्यू मिल रहा है, ठीक है, इसको ऑन स्टेट मान लीजिए और नीचे में जो है एक्चुअली ऑफ स्टेट मान लीजिए, ठीक है। इस ऐसे एक वोल्टेज होता है कि जीरो और फाइव ऐसे, ठीक है, तो ऑन स्टेट हो रहा है। तो फिर देखिए फोर में क्या है कि तब फोर में ये जो फर्स्ट ऐसे करके देखिए कि एक पाल्स है, ठीक है, this is actually a pulse, ऐसा एक पाल्स है, तो नेक्स्ट पाल्स जो है ऐसा है, ठीक है। तो देखिए कि इसमें क्या हो रहा है कि टू जो है एक्चुअली फर्स्ट पाल्स में इसमें रिजल्ट आ रहा है, ठीक है, ऑन स्टेट है, और फोर जो है ऑफ स्टेट है। बट मैंने अभी बोला कि दोनों में एक स्टेट क्या होगा कि ऑफ रहेगा, एक ऑन रहेगा, फिर भी ना रिजल्ट क्या होगा, रिजल्ट तो वन आना चाहिए, ठीक है। पर देखिए कि ये दो और फोर मिलके जो आ रहा है ना फाइव मिल रहा है, बट फाइव में देखिए कि फाइव में ना ये जो फर्स्ट पाल्स है इसमें ना रिजल्ट नहीं आ रहा है, दैट मीन्स ये जो है कि और गेट का जो प्रॉपर्टी है वो फॉलो नहीं कर रहा है। ऐसे कब होता है कि दोनों में से एक जीरो आ जाए तो रिजल्ट जीरो होता है, जब जब क्या है कि वो गेट जो होता है एंड गेट के लिए, क्योंकि एंड गेट के लिए क्या होता है कि जीरो और वन में आता है रिजल्ट जीरो, और जीरो वन में भी रिजल्ट आता है जीरो, जीरो जीरो में भी जीरो आता है, सिर्फ एक के लिए रिजल्ट आता है आउटपुट में ऑन स्टेट आता है जब दोनों वन होता है, ठीक है। तो इसलिए अ, ऐसे टेस्ट करने से फर्स्ट पाल्स में मिल रहा है कि ये जो गेट है ना और गेट नहीं है, तो ये एक्चुअली एंड गेट होना चाहिए इसमें, तो फिर सर्किट डायग्राम जो है ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन क्या है कि AND gate is replaced by the OR gate, okay. तो इसमें एंड गेट लगाना चाहिए था, तो फिर हाँ और गेट के रिप्लेस में, ठीक है, यही ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्या है देखिए कि एक ऑप एम्प गिवन है और इसमें बोला जा रहा है कि actually output input diagram given था ये, और आउटपुट डायग्राम क्या होगा। तो ये जो है actually it is a five volt crossing detector. तो और इसमें जो ग्राफ आएगा कि ये जो रीजन है पहले इतना तक क्या है कि इसमें जो ग्राफ आएगा अ, पहले छोटा सा एक रिजल्ट आएगा जिसमें अ, क्या होगा कि ऐसे पीक आएगा, ठीक है। तो बाद में एक अ, जो एक्चुअली विड्थ है वो इंक्रीज करेगा, फिर एक छोटा सा आएगा, फिर इंक्रीज करेगा, ऐसे करके ग्राफ आएगा। तो एक्चुअली ये जो ये जो ऑप एम्प है actually it is a crossing detector, five volt crossing detector. तो इसमें ऐसे ऑप्शन ही एक आ, बस यही था, तो यही ऑप्शन करेक्ट होगा।
Next let light of intensity, जो है लाइट ऑफ इंटेंसिटी क्या बोला जा रहा है कि लाइट ऑफ इंटेंसिटी जो है 200 watt per meter square is incident on two polarizer. The first polarizer is at the 55 degree with the transmission axis and the second polarizer is the 100 degree with the transmission axis. So find the value of the emerging light intensity. तो देखिए कि ये जो फॉर्मूला होता है कि I equal to I naught under two of cos square और इधर जो है कि, अ, 100 डिग्री, अ, माइनस 55, ठीक है। तो इसमें जो रिजल्ट आ रहा है कि 50 वाट पर मीटर स्क्वायर, तो यही रिजल्ट होगा इमर्जिंग लाइट इंटेंसिटी का, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट, अ, जो फॉर्मूला होता है कि I equal to I naught under two cos square of 100 minus 55, आ, करना चाहिए कि दोनों, आ, दोनों एक्चुअली एंगल गिवन था, तो इसमें से रिजल्ट जो आ रहा है कि 50 वाट पर मीटर स्क्वायर। नेक्स्ट देखिए कि light is perfectly linearly polarized reflected from the interface of alcohol, हाँ, और जिसमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स गिवन है कि 1.36 और ग्लास के लिए गिवन है जो है कि 1.65। The value of the angle of transmitted ray, question क्या है, the value of the transmitted ray का, आ, जो है एंगल क्या होगा। तो वो ब्रूस्टर लॉ जो होता है, आ, इसी केस में according to the Brewster law tan of theta B that is equal to, glass का refractive index under the alcohol जो है इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, या आप ऐसे मान लीजिए कि mu g under, mu of A, so that is actually 1.65, ये फॉर्मूला होता है ब्रूस्टर लॉ का, एंड, uh, जो है कि 1.36। तो फिर क्वेश्चन पूछा गया था तो एंगल क्या होगा, तो theta B that is equal to tan inverse of आएगा, tan inverse of a value. तो जो कैलकुलेट करने से जो रिजल्ट आ रहा है कि 50.5, 50.5 डिग्री जो ऑप्शन ए में है। नेक्स्ट देखिए क्या है कि, अ, find the E M R, E R, EMF of the generate in the square loop of site when it is the pull, uh, pulled with the speed is v। तो यह क्या है कि, अ, जो पूछा जा रहा है कि एक्चुअली EMF का वैल्यू क्या आएगा, ठीक है। तो पहला जो है कि देखिए कि इधर जो है, अ, एक्चुअली मान लीजिए कि ये जो वैल्यू है एक्चुअली y है, ठीक है, ये जो वैल्यू है एक्चुअली पहले y है, तो देन इसमें थोड़ा सा एक चेंज ले लीजिए तो है कि dy। तो क्या आएगा कि v इक्वल टू जो होता है कि b equal to mu naught I under 2 pi of y, तो देन, uh, phi equal to जो होगा कि b a of dy, तो देन, uh, d of ई जो होगा कि minus of del phi under del t change आएगा, तो that is actually minus of del del t और फाई का जो वैल्यू है पुट करने से जो आ रहा है कि देखिए कि mu naught of I and A और उसके साथ नीचे में two pi y of d y, तो ये रिजल्ट आ रहा है, ठीक है। तो फिर इसमें से डी ई का वैल्यू जो आ रहा है तो mu naught of I A of A of यहाँ पे जो आ रहा है कि नीचे में two pi of y square and this is actually d y under d t that is actually v आएगा और इसके साथ डी वाई एक टर्म रहेगा, ठीक है। तो ये रिजल्ट आ रहा है। तो फिर देखिए कि इसमें जो है कि भी जो आ रहा है स्पीड एक्चुअली, और इसमें आपको कैलकुलेट करना है ईएमएफ का वैल्यू क्या होगा। तो ईएमएफ का वैल्यू जो आएगा ई इक्वल टू, तो इंटीग्रेशन होगा integration of A to S plus A आ जाएगा, क्योंकि ए जो है एस है और ए जो टोटल है ये ए है, ठीक है। तो टोटल क्या है तो फिर एस प्लस ए, तो इधर आएगा कि mu naught of I A V under two pi of y square of d y, और इसमें जो इंटीग्रेशन करने से d y under y square और लिमिट पुट करने से जो रिजल्ट आएगा कि वो जो है कि mu naught I square V square V under two pi of S plus of square. तो जो ऑप्शन यहाँ पे मेरे को मिला है तो थोड़ा इसमें two pi of S plus square होना चाहिए और जो डायरेक्शन होगा वो है कि एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है, जो होगा एंटी क्लॉकवाइज, तो ऐसे आएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है पीएचडी एंट्रेंस में पूछा गया था आ, कि given a matrix four by four matrix given था और calculate the determinant of E over M. तो यहाँ पे देखिए कि आ, जो प्रिंसिपल डायगोनल एलिमेंट है वो सारे जो है एक्चुअली आइगन वैल्यूज है, ठीक है। और ये प्रॉपर्टी होता है कि आ, और ये जो प्रॉपर्टी होता है कि sum of the eigen values equal to trace. So trace of this matrix M equal to actually 1 plus 0 plus 3 और minus of 4 that is equal to 0. And the determinant of determinant of question क्या था कि determinant of E over M that is equal to जो प्रॉपर्टी होता है E over trace of trace of क्या है कि M, यही होता है प्रॉपर्टी। तो ये प्रॉपर्टी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो देखिए क्या है कि determinant of E over M equal to होता है कि E over trace of M। तो ट्रेस क्या आ रहा है कि zero, that is actually E over of zero that is equal to one. तो इसका रिजल्ट 1 करेक्ट है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है क्या है कि vertical motion in air medium in which the retarding force retarding force F V equal to B V acting at the t equal to 0, v equal to 0, at t equal to m under b. Find the how much of the distance the object traveled. Okay. So just uh, इसमें जो है कि इक्वेशन ऑफ मोशन लगाना है। एयर रेजिस्टेंस जो क्वेश्चन में गिवन था that is actually F of V equal to B of V. Then equation of motion जो है कि m of dv under dt equal to आएगा कि mg minus of BV। तो इसको मैं सिंप्लीफाई करने से uh, जो रिजल्ट आएगा uh, वो है कि x इक्वल टू सिंप्लीफाई करने से और कुछ बाउंड्री कंडीशन लगाने से t इक्वल टू जीरो से v जीरो आ जाएगा। तो ऐसे करके बाउंड्री कंडीशन लगाने से जो रिजल्ट एक्चुअल आ रहा था कि m square under g m square g under b square और इसके साथ मल्टीप्लाई ऑफ हाफ, तो ऐसे एक फॉर्म था, इसमें रिजल्ट आ जाएगा कि x का वैल्यू जो आएगा इतना, ठीक है। देखिए पहले जो आएगा कि इसमें तो पहले v का वैल्यू आएगा, तो फिर उसमें कुछ कांस्टेंट रहेगा, उसको बाउंड्री कंडीशन से कैलकुलेट करना है और x d x under d t से इक्वल टू क्या होता है कि v, तो इसमें से आपको कैलकुलेट करना है कि x का वैल्यू क्या आएगा, कितना डिस्टेंस ट्रैवल करेगा। तो जो है कि half of m square m square g under of b square, ऐसे रिजल्ट इसमें आएगा। Actually this is actually one under e, ठीक है, ऐसे ऑप्शन में था, तो ए से ऑप्शन जो है वो करेक्ट होगा, ठीक है। आप लोग खुद इसमें थोड़ा सिंप्लीफाई कर लीजिए इस इक्वेशन को। पहले आपको क्या करना है कि वेलोसिटी को कैलकुलेट करना था, देन यहाँ से velocity equal to d x under d t, और इसमें से आपको कैलकुलेट करना था एक्स का वैल्यू क्या होगा, उस बाउंड्री कंडीशन लगाने से ये रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। और नेक्स्ट देखिए क्या है कि in a one reaction is actually U of thirty two two three five and uh, mass is given and 238 mass is given. Uh, question is actually uh, distinguish apply the magnetic field is 0.2 Tesla, then the separation between the the radius of the the following circle actually 2 millimeter. Calculate the potential of V. तो देखिए कि इसमें जो है कि गिवन है कि R A minus R B equal to 2 millimeter and the M A and M B given है, और we know the relation actually R equal to क्या होता है कि M V under Q of B magnetic field के केस में, ठीक है। तो फिर इसमें जो आएगा देखिए कि इसमें जो आएगा कि R A minus of R B equal to आप लिख सकते हो कि M of A under Q of B and उसके साथ two Q of V divided by M of A. और फिर क्या आएगा कि एक्चुअली देखिए कि इसमें ना वी के रिप्लेस में हम लोग टू क्यू वी लिख रहे हैं, ठीक है। वी जो था कि वेलोसिटी, ए जो है वेलोसिटी बट ए जो है कि पोटेंशियल, ठीक है। आ, तो ये कहाँ से आ रहा है देखिए कि हाफ ऑफ ना M of V square equal to Q of capital V. तो इधर से आप वी स्क्वायर लिखेंगे तो क्या आएगा, two of two of Q under M और इधर कैपिटल वी। तो फिर स्मॉल we equal to जो आ रहा है root under of two Q and capital V under M. तो इसलिए ये जो वी के रिप्लेस में हम लोग ए यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो माइनस क्या आएगा M of B, B particle के लिए आ, जो है कि बी के लिए क्या आएगा एम ऑफ बी अंडर जो है कि क्यू ऑफ बी और इधर जो आएगा root under of two Q V divided of M of B. तो इसमें तो ये रिजल्ट आ रहा है। और देखिए कि इसमें तो फिर आ, कुछ चीज़ें जो है जैसे आ, इधर से जो रिजल्ट गिवन था एक्चुअली इसका वैल्यू गिवन था और एम ए एम बी का वैल्यू भी गिवन था और इसमें से Q B one under Q B बाहर आ जाएगा कॉमन होके और जो नीचे में जो टर्म है उसमें से जो रिजल्ट आएगा इसको सिंप्लीफाई करने से देखिए कि इसमें ना ये चीज़ तो आ रहा है। देखिए पहले कि एक क्यू इधर अंदर जाएगा तो आ रहा है कि टू भी टू भी जो है कैपिटल वी और नीचे में जो आ रहा है कि एक्चुअली क्यू आ रहा है, ठीक है। और एक root under of M A यहाँ पे रहेगा और इधर जो रहेगा root under of M B रह जाएगा, ठीक है। और बाकी इसका जो वैल्यू है कि two of ten to the power of minus of three और इसमें आ, क्या है कि और इसके साथ जो है कि जीरो पॉइंट टू, ठीक है, टू मिलीमीटर बोला जा रहा है। तो और ये जो टू आ रहा है एक्चुअली देखिए कि two millimetre, so that means two of multiply ten to the power minus three of into zero point two, ठीक है। तो फिर इसमें कैलकुलेट करने से जो रिजल्ट आएगा आपको चाहिए v का value, v means actually potential. तो ये near about M A M B का वैल्यू गिवन है, क्यू तो आपको पता ही है, ठीक है। और देखिए कि इसमें जो रिजल्ट आएगा तो पूरा कैलकुलेशन करने से नियरली अबाउट 800 या 810 वोल्ट ऐसे आ जाएगा, इतना पोटेंशियल। तो ऑप्शन ऐसे था, तो इसमें जो राइट ऑप्शन होगा कि 800, नियर अबाउट 800 वोल्ट, ओके। तो नेक्स्ट एक जो क्वेश्चन देखिए कि सॉलिड से पूछा गया था जो पीएचडी पोर्शन में था कि एक ऐसा फिगर गिवन था और इसमें बोला गया था कि जो ये जो एंगल है एक्चुअली थीटा है, ठीक है। और इसमें बोला गया था कि एक क्रिस्टल जो है क्यूबिकल क्रिस्टल है और प्लेन जो है actually S K L equal to one one zero और लैम्डा का वैल्यू गिवन था 3.1 या 3.2 एंगस्ट्रॉम एंड जो ऑर्डर हो रहा है कि सेकंड ऑर्डर और थीटा का जो वैल्यू है 30 डिग्री। तो कैलकुलेट द ए वैल्यू. तो पहला जो है कि इसमें देखिए हाँ, ए थीटा है तो दैट मीन्स एक्चुअली ए क्या है कि 90 minus theta, this is actually 90 minus theta, तो इसको मैंने थीटा प्राइम कंसिडर किया, ठीक है। तो फिर इसमें देखिए कि क्या होगा कि थीटा प्राइम कंसिडर तो कर लिया, तो फिर इधर जो आएगा कि two D of sine theta, sine theta prime that is equal to N lambda. Basic जो डेफिनेशन होता है यही होता है कि आ, जो है कि ये जो एंगल होता है थीटा, ठीक है, तो फॉर्मूला आता है कि two D sine theta equal to N lambda, but यहाँ पे थीटा जो है इसी के साथ जो एंगल कर रहा है ए थीटा गिवन था, ठीक है, ए थीटा गिवन था, दैट मीन्स ए वाला जो टर्म है, ए जो एंगल है, ए जो एंगल है एक्चुअली 90 माइनस थीटा, ठीक है, ए वाला जो टर्म है 90 माइनस थीटा, तो इसको मैंने थीटा प्राइम से डिफाइन किया। तो फिर देखिए इसमें क्या आएगा, इसमें जो आएगा तो फिर जो है कि two D sine theta prime equal to N lambda. So फिर इधर two A under root two of sine of ninety minus of theta, okay, that is equal to N lambda. और ये जो फॉर्मूला होता है क्यूबिकल क्रिस्टल के लिए जो है कि D of H scale equal to one under of root under of H square plus K square plus L square, और इधर में जो था plane one one one, so that is actually A होता है क्यूबिकल क्रिस्टल में, और ए अंडर जो है कि रूट टू, ठीक है, वन वन जीरो प्लेन के लिए पूछा गया था, ठीक है। तो फिर देखिए कि इसका वैल्यू डी का वैल्यू पुट कर दिया और थीटा जो है कि थीटा प्राइम जो है 90 degree minus theta, sine of 90 degree minus theta that is actually जो होगा कि cos of theta, so that is cos theta, and इधर जो हो रहा है कि root two of A cos theta equal to N of lambda. तो फिर इसमें थीटा का वैल्यू गिवन था कि root two of A cos of theta specific जो था कि 30 डिग्री और इधर N lambda, so that is equal to root two of A and cos thirty that is actually root under three under two and this is equal to second order बोला गया था क्वेश्चन में कि सेकेंड ऑर्डर, तो इसलिए uh, इधर पे जो आएगा लैम्डा भी क्वेश्चन में गिवन था, तो सारे कुछ कैलकुलेट करने से यहाँ पे पुट कर देने से ए का वैल्यू आ जाएगा, A is nearly about 5.06 इतना एंगस्ट्रॉन्ग आएगा, ठीक है। ए का वैल्यू जो है कि इतना एंगस्ट्रॉन्ग आएगा, क्योंकि देखिए लैम्डा का वैल्यू गिवन था और सेकंड ऑर्डर बोला गया था, तो एन इक्वल टू टू लगा दीजिए, ठीक है। और इसमें जो क्वेश्चन में अच्छा जो था कि एक्चुअली थीटा एक्चुअली हम लोग को ऐसे बोला जाता है, बट इस बार क्या हुआ था कि इससे जो एंगल हो रहा था उसको थीटा बोला गया, ठीक है। तो ये, ये थीटा है तो फिर ये जो एंगल है ये क्या होगा, ये जो एंगल है क्या होगा, तो बचा हुआ जो angle actually this angle is actually 90 minus theta.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि एक वेव फंक्शन गिवन था और काइनेटिक एनर्जी पूछा गया था। तो काइनेटिक एनर्जी का जो फॉर्मूला होता है, काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू जो होता है minus of t square under 2m, so that is actually minus of h cut square under 2m of d2 uh, d2 under d of x square. यही होता है ऑपरेटर का फॉर्म काइनेटिक एनर्जी का। और क्वेश्चन क्या था कि काइनेटिक एनर्जी का एक्सपेक्टेशन, तो that means actually kinetic energy का एक्सपेक्टेशन पूछा गया था। और इसमें जो आएगा कि integration of minus infinite to plus infinite और इसके साथ psi psi star integration of minus infinite to plus infinite जो फॉर्मूला होता है कि psi star of kinetic energy, kinetic energy मतलब वो जो टर्म है इसको लिखना है और देन साई और इसके साथ डी एक्स, ओके, और नीचे जो है कि वन, क्योंकि ये जो है नॉर्मलाइज्ड वेव फंक्शन है, ठीक है। तो फिर इसमें कैलकुलेट करने से काइनेटिक एनर्जी का एक्सपेक्टेशन वैल्यू आ, आ जाएगा, ठीक है। तो इसका ऑप्शन मेरे को नहीं मिला, तो आप लोग इसको थोड़ा आप खुद ट्राई कर लेना। नेक्स्ट देखिए क्या है कि आ, एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी से और भी एक क्वेश्चन है कि given d equal to 25 centimetre, power is 1 watt, calculate the B R M S magnetic field. B R M S mean magnetic field का आर एम एस वैल्यू क्या आएगा, ठीक है, R M S magnetic field क्या होगा। तो पहला जो है कि जो फॉर्मूला होता है कि I इक्वल टू जो होता है कि 1 under two of mu naught of C of B square, ठीक है, और आई जो होता है actually P power under area. तो इधर से B of R M S जो फॉर्मूला होता है actually root under of two mu naught I under C, यहाँ से आ रहा है, ठीक है। तो ये फॉर्मूला लगाने से इसका रिजल्ट आ गया, आ गया, ठीक है, मतलब इसका रिजल्ट मिल जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी अच्छा था। तो नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन क्या था कि total binding energy of O fifteen sixteen seventeen given था और energy gap between the one P one P half one d five by two neutron shells for the nuclei whose the mass number is closest to the 16। तो न्यूक्लियर physics में से ये क्वेश्चन पीएचडी exam में पूछा गया था। तो पहला जो है कि देखिए इसमें आ, ऐसा कर लीजिए कि O fifteen plus one zero N that is equal to O O sixteen, that is O sixteen, ठीक है। तो binding energy for the neutron, so binding energy of N is actually one P one P half. तो इसके लिए देन बाइंडिंग एनर्जी क्या होगा, तो इसमें बाइंडिंग एनर्जी का वैल्यू जो आएगा कि binding energy of O sixteen minus of binding energy of O fifteen, ठीक है, O fifteen, so that is actually one twenty seven point six two minus of one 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 point nine six, okay, so that is equal to uh, 15.66 mega electron volt. This is actually uh, for the P half. Okay, so next is uh, actually 1d 5 by 2. तो 1d 5 by 2 मतलब क्या है कि O16 plus N of one zero, यहाँ से आ रहा है कि ओ, यहाँ से आ रहा है कि ओ सेवनटीन, ठीक है। तो इसमें से भी बाइंडिंग एनर्जी आएगा, सो इसमें जो आएगा binding energy of N is N in, N is actually किसके लिए कि वन, वन पी, वन पी क्या है कि, अ, जो है, one P D by one D, one D, five by two के लिए, ठीक है। एक्चुअली इसमें भी अब इसको इसमें भी वो आएगा कि वन पी हाफ के लिए, ठीक है। तो इधर जो आएगा कि binding energy of O seventeen, uh, minus of binding energy of O sixteen, okay, so that means actually one thirty one point seven six minus one twenty seven point six two. तो ये क्वेश्चन पहले भी पूछा गया था, four point one four mega electron volt ये आ गया, ठीक है। तो the difference between the, uh, two level actually क्या है कि, uh, जिसका मास दोनों का न्यूक्लियस जो mass number is close to the 16, that is the difference between two level actually sixteen, uh, 15.66 minus of 4.14, that is actually 11 point difference पूछा गया था fifteen, eleven point, uh, five two mega electron volt. देखिए ये क्वेश्चन, uh, एक्चुअली गेट में पहले भी पूछा गया है, सेम क्वेश्चन है, कोई भी, uh, क्वेश्चन में या कुछ डाटा में भी कुछ भी डाटा चेंज नहीं था। तो ये क्वेश्चन एक्चुअली गेट, uh, गेट 2012 में पूछा गया था। तो ये मेरे को इतना क्वेश्चन मिला है अभी तक। अ, तो आप लोग को और भी कोई क्वेश्चन, अ, याद है तो मेरे, अ, जो WhatsApp ग्रुप है या टेलीग्राम ग्रुप है उसमें आप लोग सेंड कर सकते हो। तो अभी इतना ही, अ, नेक्स्ट सेशन में और भी कोई क्वेश्चन मिले तो डिस्कस कर लेंगे।